Hello Vikram sir.
Hello Avinash sir.
चलिए हेलो बच्चों।
हेलो बच्चों, newlight के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज मैं और अविनाश सर लेकर के आए हैं कितनी SIMILAR थी हमारी TEST SERIES NEET 2022 के BIOLOGY के PAPER से। आज हम लोग NCERT फर्स्ट यूनिट थर्ड का प्रॉपर एनालिसिस करने वाले हैं एक एक करके, और इसमें कुल तीन चैप्टर थे। तो अविनाश सर, ये जो यूनिट है आपका यूनिट थर्ड, इसमें पहला चैप्टर द सेल
अच्छा यूनिट थर्ड ये सेल स्ट्रक्चर एंड फंक्शन है ना
फंक्शन है ना, ठीक है। तो ये जो पहला चैप्टर है cell the unit of life, इससे किस प्रकार से सवाल पूछे गए हैं?
सर? यहाँ पर तो देखिए 2022 में दो क्वेश्चन आए हैं, 21 में चार क्वेश्चन और 2020 में दो क्वेश्चन।
जी, हम्म, जी। अच्छा, इसका मतलब इसका वेटेज कितना लगभग है?
वेटेज है दो से चार क्वेश्चन।
चार क्वेश्चन। और दूसरा चैप्टर है बायोमॉलिक्यूल, इसमें किस प्रकार क्वेश्चन पूछे गए हैं?
हाँ, बायोमॉलिक्यूल में भी 2022 से दो क्वेश्चन, 21 से चार क्वेश्चन, 20 से पांच क्वेश्चन।
पांच क्वेश्चन। तो इसका मतलब इसका वेटेज क्या है लगभग?
इसका वेटेज है यही दो से पांच क्वेश्चन.
जी। और तीसरा chapter cell cycle and cell division, इसका किस प्रकार से क्वेश्चन?
Cell cycle and cell division से भी 2022 में चार क्वेश्चन, लेकिन उससे पहले 21 में पांच, 20 में भी चार, यानी इसका वेटेज भी चार से पांच क्वेश्चन है सर जी।
जी जी, पांच क्वेश्चन है। इसका मतलब सर अगर इस यूनिट का टोटल वेटेज देखा जाए
टोटल देखा जाए तो मिनिमम आठ क्वेश्चन और मैक्सिमम तेरह क्वेश्चन तक आए हैं।
तो प्यारे बच्चों आप देख सकते हैं कि ये यूनिट बहुत ही इंपॉर्टेंट है NEET 2023 के लिए, क्योंकि कम से कम मान के लिए कि 10 क्वेश्चन 11 क्वेश्चन आपका आ सकता है, आप मिल सकता है।
हाँ, एवरेज दस बारह मिल सकता है।
तो अब हम लोग देखते हैं कि किस फॉर्मेट में से क्वेश्चन थे।
बिल्कुल सर,
तो अविनाश सर, इस यूनिट से स्टेटमेंट के क्वेश्चन किस प्रकार आए थे
बिल्कुल देखिए पांच क्वेश्चन है स्टेटमेंट के, मैचिंग के एक क्वेश्चन और वन लाइन के दो क्वेश्चन।
और मैचिंग के और वन लाइनर दो क्वेश्चन। तो प्यारे बच्चों, आज और हम और अविनाश सर एक साथ एक एक करके सभी क्वेश्चन को देखेंगे और आपको बताएंगे कुछ सवाल डिक्टो हैं, कुछ लगभग अप्रोच से और कुछ रेफरेंस से हैं।
ये काम बिल्कुल।
तो आइए देखते हैं कर करके।
चलिए।
प्यारे बच्चों, अब हम लोग एक एक करके सभी क्वेश्चंस को प्रॉपरली देखेंगे कि किस तरह से हमारी TEST SERIES से 2022 का PAPER मैच कर रहा है। आइए देखते हैं।
हम्म।
तो अविनाश सर, पहला क्वेश्चन है match the list with first. तो इसमें क्रोमोसोम के चार टाइप्स।
अच्छा सर ये बताइए, ये NEET के क्वेश्चन है ना
जी नहीं सर, ये NEET 2022 का क्वेश्चन है और ये हमारी TEST SERIES का क्वेश्चन है, जो कि अलग-अलग TEST SERIES के PAPER में पूछे गए थे।
और ये newlight के TEST SERIES के क्वेश्चन, तो जरा इसको मैच करिए, एक्सप्लेन करिए।
देखिए सर, ये जो है क्रोमोसोम की टाइप दी हुई है और यहाँ पर ये मैचिंग दी हुई है। पहला सेंटेंस लिखा, in case of which type of chromosome the centromere situated close to its one end forming extremely short very long. ये सेंटेंस हमारा पहला वाला है, ठीक।
बिल्कुल
और इसका आंसर है एक्रोसेंट्रिक।
बिल्कुल।
इसका मतलब एक्रोसेंट्रिक की एक मैचिंग हमें मिल गई।
हम्म,
दूसरा है एक chromosome having centromere slightly away from the middle, और ये यहाँ लिखा हुआ है slightly away from the middle. तो दो मैचिंग में से दो क्वेश्चन के माध्यम से हमारा, और वैसे भी सर अगर दो मैचिंग मिल जाती तो क्वेश्चन आराम से स्टूडेंट निकाल सकते थे, निकाल सकते जी।
दो क्वेश्चन निकाल सकते हैं। अच्छा इसका थोड़ा सा देखिए, ये ऑप्शन देखिए, अगर ऑप्शन फोर सही है तो जो मैचिंग हम लोग किए हैं इसका देखिए आंसर
ऑप्शन हाँ जी, इसका आंसर ए, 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 एक, हाँ एक्रोसेंट्रिक है, तो एक्रोसेंट्रिक का आंसर बी फर्स्ट है।
एक्रोमेट ए सेंट्रिक है ना, फर्स्ट है, बी फर्स्ट में केवल एक ही है, फर्स्ट तो इससे ही आंसर निकल जाएगा,
अब बी फर्स्ट है आपका यहाँ पर एक ही है, तो हमारे निकल जा रहा है। इसका मतलब अगर एक PAPER का ये क्वेश्चन भी हमारे बच्चों ने लगाया होता तो, तो भी हम क्वेश्चन को निकाल सकते थे। तो इसका आंसर इस फोर्थ है।
निकाल सकता था, बिल्कुल सही।
अगला क्वेश्चन है which are the following statement with respect to endoplasmic reticulum is incorrect है, और इसका आंसर ये गलत है और यही सही है कि प्रोकैरियोट्स में only R E R present है। तो अविनाश सर ये क्वेश्चन है how many organism contain E R N A, तो इसका ये तीनों गलत है, माइकोप्लाज्मा, पी पी एल ओ और ये प्रोकैरियोट्स हैं।
हाँ जी। जी।
तो बच्चों को इस क्वेश्चन के माध्यम से मालूम चल गया कि ई आर और माइटोकॉन्ड्रिया प्रोकैरियोट्स में नहीं होते, और यही इसका आंसर है, यही आंसर है, ये भी मैच कर गया।
हम्म। इसका आंसर है ये, तो ये भी मैच कर गया। हम्म।
और लिपिड सिंथेसिस एस ई आर में होती है, जो कि आपका ये सेंटेंस है फंक्शन से रिलेटेड।
फंक्शन से रिलेटेड,
और ये वाला question endoplasmic reticulum called R E R, R E R तब कहेंगे जब उसके सरफेस पे राइबोसोम होगा, और ये question R E R attach ribosome मिल गए।
इससे भी कर लेंगे बच्चे।
तो अविनाश सर तीन सेंटेंस भी मिल गए और हमारे आंसर को भी एग्जैक्ट मिल रहा है इससे।
हम्म।
बस ये क्वेश्चन ये था कि इसमें आपको पता होना चाहिए था कि प्रोकैरियोट जो बैक्टीरिया, माइकोप्लाज्मा और पी पी एल ओ होता अप्रोच है इसमें क्वेश्चन में।
थोड़ा सा अप्रोच करना पड़ेगा, बिल्कुल।
अगला चैप्टर बायोमोलिक्यूल, इसमें आपको, अ, फैटी एसिड के रेफरेंस में क्वेश्चन दिए गए हैं।
हम्म।
Read the following statement on lipids and find out correct statement. तो पहला सेंटेंस है lecithin found in the plasma membrane is glycolipid. ये तो ठीक है, लेकिन ये ग्लाइकोलिपिड नहीं सल्फोलिपिड हो, फास्फोलिपिड होता है। और हमारी इस मैचिंग में देखिए अविनाश सर, फास्फोलिपिड की मैचिंग लेसिथिन से होती है, और अगर हम बच्चे को ये सवाल लगाए होते बच्चे तो उनको मालूम हो जाता कि ये सेंटेंस ए वाला गलत है, ठीक, ए वाला गलत है।
फास्फोलिपिड होगा सर। यस।
और आप ध्यान से देखिए जिनमें ए है वो आंसर कभी नहीं हो सकता, और इसका आंसर सेकंड है अपने आप।
हम्म। कभी नहीं।
तो एक क्वेश्चन के माध्यम से ही बच्चा निकाल सकता था,
ए मतलब एक स्टेटमेंट अगर ये पकड़ लिया तो आंसर आ गया।
पर आंसर आ गया है, ठीक है।
बिल्कुल सर, मैच कर गया।
और इसके अलावा lipids are generally water insoluble, ये सेंटेंस यहाँ पर है, ठीक, ये भी दिया गया है।
हम्म, ये भी दिया गया है।
बस अब लिखा है कि a dehydration reaction links to glucose molecule to produce maltose if the formula for glucose is.
नेक्स्ट क्वेश्चन,
ये क्वेश्चन अविनाश सर क्वेश्चन में ही इसका आंसर है। आपको दो ग्लूकोज मॉलिक्यूल को जोड़ना है और उसमें से एक वाटर मॉलिक्यूल डिहाइड्रेशन से निकाल देना है।
बिल्कुल
तो इसमें कोई शक नहीं है कि सी बारह एस टेन ओ ओ इलेवन वाला आंसर होगा।
डाइसैकेराइड के बारे में
बस बस इसमें कुछ करना नहीं था। हालांकि हम इस क्वेश्चन के माध्यम से देख सकते हैं कि ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड जो कि कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है वो डिहाइड्रेशन से बनता है, वाटर निकलेगा।
डिहाइड्रेशन, वाटर निकलेगा, हाँ
तो बच्चे को ये पता होता है कि जो कार्बोहाइड्रेट बनता है एक यूनिट से ज़्यादा डाइसेक्राइड ट्राइसेक्राइड, उसमें डिहाइड्रेशन से वो बनता है, तो एक वाटर मॉलिक्यूल निकाल सकता था।
डिहाइड्रेशन। तो इसके बारे में अगर जानकारी है तो इसको आंसर कर सकता था मोनोसैकेराइड से डाइसैकेराइड बनाकर।
हाँ निकाल सकते हैं आराम से डाइसेक्राइड बनाने के लिए। अगला chapter cell cycle and cell division, which one the following never occur during mitotic cell division, और इसका आंसर है पेयरिंग ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम। इसी को अविनाश सर साइनेप्सिस कहते हैं मेरी समझ से, ठीक।
हम्म बिल्कुल
तो इसका मतलब साइनेप्सिस माइटोसिस का कैरेक्टर नहीं है।
नहीं है,
अब ध्यान से देखिए, ये मैचिंग जो दी हुई है वो मियोसिस के अलग-अलग स्टेज के लिए दी हुई है, और साइनेप्सिस मियोसिस में होती है तो ये हो नहीं सकता।
बिल्कुल हो नहीं सकता।
इसका आंसर सेकेंड अपने आप आ गया।
हम्म यहाँ निभर दिया है,
अगर हमारे बच्चों ने इस PAPER को लगाया होता तो उनको ये पता होता कि साइनेप्सिस मियोसिस का इवेंट है, तो इसका आंसर अपने आप निकल जाता।
निकल जाएगा
ठीक, अगला क्वेश्चन। अब appearance of recombination nodules on homologous chromosome during meiosis, तो रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल तब बनता है जब क्रॉसिंग ओवर होती है, होमोलोगस क्रोमोसोम पास में आते हैं, और ये वो साइट होती है जहां पर क्रॉसिंग ओवर होता है, और ये घटना पैकिटीन में होती है।
बिल्कुल। हम्म
ठीक, तो अब यहाँ पर हमारा ऑप्शन पैकिटीन, हमने ये पूछा, अविनाश एग्जैक्टली मैच कर रहा है, क्योंकि अविनाश सर हमने यहाँ पर हमने यहाँ पर ये पूछा है कि रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल किस स्टेज में होती है, और इन्होंने ये पूछा कि रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल में क्या होता है, क्या होता है।
यहाँ पर ऑप्शन है, यानी ये ये क्वेश्चन सर एग्जैक्टली मैच किया है। हम्म क्या होता है,
अगला question, select the incorrect statement with reference to mitosis, और इसका आंसर है spindle fibre attach to centromere. नहीं अविनाश सर, ये काइनेटोकोर होता है।
बिल्कुल बिल्कुल काइनेटोकोर।
ठीक, अब काइनेटोकोर होता है।
हम्म
ठीक, अब इसका आंसर देखिए बड़े आराम से बच्चे यहाँ निकाल सकते थे, during cell division spindle fibre attach to chromosome at region kinetochore, तो ये सेकंड आंसर आ गया, काइनेटोकोर ये डायरेक्ट मिल गया।
ये काइनेटोकोर डायरेक्ट मिल गया बिल्कुल।
और इसके अलावा बाकी सेंटेंस जो दिए हुए हैं, बाकी सेंटेंस कि क्रोमोसोम डीकंडेंस एंड टीलोफेज और, और स्प्लिटिंग ऑफ सेंट्रोमियर एनाफेज। देखिए एनाफेज के लिए हमने एक सेंटेंस पूछा है स्प्लिटिंग का, तो ये एक सेंटेंस यहाँ मिल गया।
हम्म हम्म
ये मेटाफेज का डायग्राम है, सभी chromosome, all the chromosome lie at the equator, अप्रोच कर सकते थे बच्चे।
यहाँ से अप्रोच कर सकते थे बच्चे।
इसके बाद देखिए अब लिखा है कि विद फॉलोइंग इवेंट टीलोफेज के लिए, तो क्रोमोसोम एट अपोजिट पोल, यही डीकंडेंस वाला सेंटेंस है जो ऊपर लिखा हुआ है सर, ये वाला देखिए, ये क्वेश्चन की क्रोमोसोम डीकंडेंस एंड टीलोफेज, इसी को लॉस बोलते हैं।
जस्ट हम्म टीलोफेज हम्म हम्म
तो आंसर तो हमारा एक से ही निकल सकता था, लेकिन बाकी सेंटेंस के भी अप्रोच हमारे अलग-अलग पेपर्स में दी हुई है।
एक से निकल सकता है लेकिन बी।
अगला question regarding meiosis which of the following statement incorrect है। अब कह रहे हैं DNA replication occurs in S phase of meiosis.
इनकरेक्ट। हम्म।
अब ये गलत है क्योंकि एस फेज जो होता है वो मियोसिस वन के पहले जी वन एस जी टू होता है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अब ध्यान से देखिए अविनाश सर, ये तीनों सेंटेंस सही हैं।
हम्म।
There is no S phase between meiosis one and second, इसका मतलब मियोसिस के बाद कोई भी फर्स्ट के एस फेज नहीं होती है।
हम्म। हम्म इंटरकाइनेसिस।
तो हमारा आंसर, तो हमारा ये क्वेश्चन भी डिक्टो मैच कर गया अविनाश सर,
हम्म ये भी क्या है, मतलब डायरेक्ट मैच किया है।
डायरेक्ट मैच कर गया।
हम्म।
अब यहाँ पर meiosis how many cycle of DNA replication, तो ये एक ही साइकिल, उसका आंसर वन है, ठीक।
हाँ ये भी है
तो ये, ये क्वेश्चन क्या था, सेंटेंस के माध्यम से फॉर्मेट, और ये फॉर्मेट अलग था। तो प्यारे बच्चों यहाँ से इस यूनिट का प्रॉपर एनालिसिस खत्म हुआ और आप लोगों ने देखा कि लगभग लगभग कुछ सवाल डिक्टो हैं, कुछ, कुछ मैचिंग से मिल गए और कुछ अप्रोच से मिल गए। अगर आप PAPER को अच्छे से लगाते हैं, चारों ऑप्शन को ध्यान में रखते हैं और दिमाग में सभी क्वेश्चंस का अप्रोच देखते हैं तो बड़े आराम से आप इस PAPER को निकाल सकते थे। PAPER टफ था, थोड़ा लेंदी था, फिर भी हमारी TEST SERIES बहुत ही इफिशियंट है और बहुत ही SIMILAR है, ठीक है।
और बहुत ही SIMILAR है NEET के PAPER से।
तो अ-, अगले सेशन में हम लोग एक नई यूनिट और एक नए, नए चैप्टर से मिलेंगे कि प्रॉपर एनालिसिस के साथ। Okay, thank you for the watching the video.
Okay, thank you बच्चों।
और इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करिए और अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए, ठीक है, कि क्या हम और इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं TEST SERIES में। क्योंकि इस बार PAPER थोड़ा कठिन था तो कुछ बच्चों ने कहा सर स्टेटमेंट के सवाल ज़्यादा डालिए, एसर्शन रीजन डालिए, फिर भी आपके सुझाव हमें चाहिए जिससे हम और बेटर कर सकें अपनी TEST SERIES में। हालांकि हम लोगों ने अविनाश सर इस बार स्ट्रेटजी बना ली है कि हम लोग NEET से भी बेहतर PAPER आप लोग को देने वाले हैं 2023 के PAPER में।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
Okay, thank you
Okay, thank you बच्चों, आपका सुझाव बहुत ज़रूरी है, है ना?
जी।
बिल्कुल।